नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Amrish Saroop Kohli, Assistant Professor and Incharge RT-PCR Lab, Department of Microbiology, GMC Kathua, तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने मुझे ये अवसर प्रदान किया कि मैं आपकी सेवा कर सकूं। पिछले दो साल से हम और आप दोनों एक पेंडेमिक से जूझ रहे हैं जिसका नाम है कोविड नाइनटीन, एंड उस वायरस का नाम जिसने ये पेंडेमिक कॉज किया है उसका नाम है सार्स कोवी टू। यूं तो वायरसेस इनविजिबल होते हैं, लेकिन दोस्तों उनका प्रभाव मानव जाति के ऊपर कितना हो सकता है ये हमें किसी और से पूछने की जरूरत नहीं है। इतिहास ने भी काफी पेंडेमिक्स देखे हैं पहले, और वो पेंडेमिक्स जो है वो धीरे-धीरे खत्म भी हुए हैं, लेकिन उन्होंने काफी पॉपुलेशन जो है वो या तो बीमार की या काफी पॉपुलेशन जो है एलिमिनेट की है। यही चीज हमने इस बार भी देखा डिफरेंट डिफरेंट वेव्स में, जैसे सेकेंड वेव इंडिया में काफी भयानक तबाही हुई है। इस पेंडेमिक ने हमें कुछ चीजें और भी समझाई हैं, जिसे हम क्लब करें तो उस टर्म का नाम मैं देना चाहूंगा Covid appropriate behaviour. Covid appropriate behaviour हमने बार-बार सुना होगा, लेकिन फॉलो हम करते नहीं हैं। लेकिन दोस्तों मैं ये चीज आपको बताना चाहता हूं कि कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर अगर हम ढंग से फॉलो करें ना तो आ, ये एक मार्ग बन सकता है जिससे हम इस वायरस को, इस पेंडेमिक को हरा सकते हैं। हमें कुछ बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहले ये कि हमें अपना हाथ बार-बार धोना है या डिसइंफेक्ट करना है। जैसे ही हम किसी सरफेस को टच करते हैं हमें अपना हाथ जो है वो धोना है या डिसइंफेक्ट करना है। हमें अपना हाथ बार-बार अपनी आंखों के ऊपर, नाक के ऊपर, मुंह के ऊपर रब नहीं करना है। हमें ध्यान रखना है कि हम अपना हाथ जो है इन जगहों पे रब ना करें ताकि वो वायरस हमारे अंदर जा सके। तीसरा, हमें आ, हमारे कल्चर में, हिंदू कल्चर में आ, नमस्कार की प्रथा है। नमस्कार की प्रथा है, हैंडशेक की प्रथा नहीं है। और आ, ये आज कोविड ने हमें समझा भी दिया है कि क्यों। क्यों।